अगर आरटीआई के माध्यम से या फिर गवर्नमेंट रिकॉर्ड्स को गंभीरता से अध्ययन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि फांसी से Bhagat Singh को बचाया जा सकता था, लेकिन हिंदुस्तान के कुछ बड़े लोग ऐसा शायद नहीं चाहते थे। Bhagat Singh भारत के एक महान स्वतंत्रता सेनानी थे। उनका जन्म 28 सितंबर 1907 को पंजाब के बंगा गांव में हुआ था। 17 दिसंबर 1928 को उनको अंग्रेजी सरकार ने एक अंग्रेज पुलिस अधिकारी सैंडहर्स्ट की हत्या के जुर्म में फांसी की सजा सुनाई थी। Bhagat Singh ने अपने मुकदमे की पैरवी के लिए वकील नहीं किया था, न ही सेंट्रल असेंबली में बम धमाकों की सुनवाई के लिए कोई वकील किया। अब उनके दिमाग में उस समय क्या चल रहा था ये तो वो ही बता सकते थे। लेकिन कहा जाता है कि अगर Gandhiji, Nehru ji चाहते तो उनकी फांसी की सजा रोकी जा सकती थी, शायद उन्हें बचाया जा सकता था। क्या ये सच है या फिर हमारे ऐसे ही ख्याल हैं? 23 मार्च 1931 को Bhagat Singh को फांसी दे दी गई थी। मजे की बात यह है कि अंग्रेज पुलिस अधिकारी को मारने के बाद Bhagat Singh, राजगुरु और जयगोपाल भागने में सफल हो गए थे। 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को सेंट्रल असेंबली में धमाके को अंजाम देने के बाद भी वो सभी वहां से भाग सकते थे, लेकिन उन लोगों ने ऐसा नहीं किया। Bhagat Singh वहीं रुके रहे और पर्चे फेंकते रहे और नारे लगाते रहे। उनका मकसद देशवासियों को संदेश देना था। वो देशवासियों को कहना चाह रहे थे कि जागो, अब बहुत हो चुका, और वो अपने मकसद में काफी हद तक सफल भी रहे। Bhagat Singh जानते थे कि अंग्रेज सरकार उनको हर हाल में फांसी की सजा देकर रहेगी। सुनवाई के दौरान उन्होंने कोर्ट रूम में इसका जिक्र अपने पिताजी से भी किया था और कहा था कि वो सभी उनकी आस छोड़ दें। 8 मई को जब Bhagat Singh को बयान देने को कहा गया तो उन्होंने कोई भी बयान देने से मना कर दिया था। बम फेंकने की बात Bhagat Singh ने स्वीकार कर ली थी। उन्होंने कहा कि इंग्लैंड को जगाने के लिए ऐसा करना जरूरी था। Bhagat Singh और बटुकेश्वर दत्त को सेशन कोर्ट ने आजीवन कारावास की सजा सुनाई थी। सैंडहर्स्ट हत्याकांड में 15 लोगों पर केस चला, जिसमें से 7 लोग सरकारी गवाह बन गए थे। Bhagat Singh के पिताजी ने वाइसरॉय ऑफ इंडिया को एक पत्र लिखकर बताया कि जिस दिन सैंडहर्स्ट की हत्या हुई थी उस दिन Bhagat Singh लाहौर में नहीं थे। इस पत्र के बारे में जब Bhagat Singh को जानकारी हुई तो वो पिताजी पर काफी नाराज हुए थे।
सात अक्टूबर 1930 को सैंडहर्स्ट की हत्या के जुर्म में Bhagat Singh को फांसी की सजा सुनाई गई। क्या महात्मा गांधी और नेहरू Bhagat Singh को बचा सकते थे? अगर बचा सकते थे तो देश के सपूत को उन्होंने क्यों नहीं बचाया? बहुत से लोगों का कहना है कि महात्मा गांधी और नेहरू ने Bhagat Singh को बचाने की भरसक कोशिश की। यंग इंडिया में महात्मा गांधी ने लिखा है कि वाइसरॉय ने उनसे कहा था कि फांसी खत्म करना बहुत मुश्किल है। लेकिन कुछ लोगों का यह भी कहना है कि अगर Gandhiji और Nehru ji चाहते तो Bhagat Singh को बचा सकते थे। Bhagat Singh की पॉपुलैरिटी से बड़े-बड़े नेता हिल गए थे, ये तो Nehru ji भी मानते थे। Nehru ji ने अपनी किताब डिस्कवरी ऑफ इंडिया में लिखा है कि कुछ ही महीनों में पंजाब के शहर-शहर में, गली-गली में Bhagat Singh का नाम गूंजने लगा था। उन पर अनेकों गीत रचे गए। उन्हें जो लोकप्रियता हासिल हुई थी वो बेजोड़ थी। अब अंदर की बात क्या है, आप अंदाज लगाते रहिए। आप aye hindustan tu jaag देख रहे थे। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।